Bihar में भीषण गर्मी का प्रकोप जारी है। प्रदेश में गर्मी ने 55 साल का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। 24 घंटे में औरंगाबाद का तापमान 44 डिग्री तो patna में 43 डिग्री पार कर रहा है, जबकि बक्सर सबसे गर्म जिला है। यहाँ का तापमान 46 डिग्री करीब पहुंच गया है। Bihar के 18 जिलों का पारा 40 डिग्री से पार चला गया है। मौसम विभाग की माने तो बहत्तर घंटे में 4 डिग्री और टेम्परेचर बढ़ सकता है। मौसम विभाग के मुताबिक 11 जून तक गर्मी से राहत मिलने की संभावना नहीं बताई जा रही है। रविवार यानी कि आज राज्य के 20 जिलों में लू चलने की संभावना तेज है। इसको लेकर मौसम विज्ञान केंद्र ने अलर्ट जारी जारी कर दिया है। वहीं मौसम विज्ञान ने केंद्र ने भागलपुर, बांका, जमुई, भोजपुर, अरवल, रोहतास, औरंगाबाद, कैमूर और बक्सर में हीट वेव को लेकर ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। वहीं patna, जहानाबाद, नालंदा, गया, नवादा, लखीसराय, शेखपुरा, मुंगेर, बेगूसराय, खगड़िया और पश्चिम चंपारण में हीट वेव का येलो अलर्ट जारी किया गया है। वहीं 55 साल का इस बार रिकॉर्ड टूट गया है। इस सीजन में Bihar के 55 साल का गर्मी का जो रिकॉर्ड है वो टूट चुका है। 29 मई को औरंगाबाद का अधिकतम पारा जो था 48.2 डिग्री पहुंच गया था। इसके पहले 14 मई को 1970 को जो पारा था सैतालीस डिग्री गया था। लेकिन patna का अधिकतम तापमान ऑल टाइम रिकॉर्ड 9 जून 1966 में छियालीस दशमलव छह डिग्री दर्ज किया गया था। वहीं आप लोग अपने मुताबिक बाहर निकले, ज़्यादा से ज़्यादा ना ही निकले तो ज़्यादा बेहतर है। मौसम विज्ञान केंद्र के मुताबिक 11 जून तक गर्मी से राहत मिलने की कोई उम्मीद नहीं है। इस दौरान अधिकतम तापमान 2 से 3 डिग्री सेल्सियस की गिरावट दर्ज की जाएगी, लेकिन लू जैसी स्थिति बनी रहेगी। शनिवार को राज्य के 15 जिलों में लू की चपेट रही। इसमें patna, गया, शेखपुरा, गोपालगंज, जमुई, बक्सर, भोजपुर, वैशाली, बांका, औरंगाबाद, नवादा, राजगीर, रोहतास, अरवल और मुंगेर शामिल है। मौसम विज्ञान केंद्र ने लोगों से अपील करते हुए कहा है कि दोपहर के समय घर से बाहर निकलने से बचें, अपने आप को हाइड्रेटेड रखें, ओआरएस का ओआरएस के साथ लस्सी भी ले और नींबू पानी लगातार पिए, छाछ भी पिए और अपनी सेफ्टी जो है आप खुद कीजिएगा, क्योंकि जिस तरीके से बाहर में इतनी धूप, इतनी गर्मी, पचपन साल का इस बार का रिकॉर्ड टूट गया, तो आप लोग अपने अनुसार सेफ रहिए, स्वस्थ रहिए और मस्त रहिए, क्योंकि गर्मी से अगर हीट वेव के अगर शिकार होते हैं तो आपको आपके परिवार को झेलना पड़ सकता है। इसलिए Deswa News आपसे अपील करता है कि आप अपने काम के अनुसार ही बाहर निकले, ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें कि बाहर ना ही निकले और शाम के समय में निकले। फिलहाल इतना ही, देखते रहे Deswa News. धन्यवाद।
Deswa News पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।